1 सितंबर 2019 को हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने मोटर व्हीकल अमेंडमेंट एक्ट 2019 को जारी किया। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि आजकल के टाइम पर बहुत ज़्यादा चालान कट रहे हैं और बहुत ज़्यादा लोगों के चालान कट रहे हैं, किसी का 1.5 लाख का, किसी का 2 लाख का, कईयों तक 6-6 लाख तक के कईयों के ट्रक के चालान कट चुके हैं। और कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी स्कूटी का दाम 15,000 भी नहीं है और उनका चालान 23-23 हज़ार तक हो चुका है। तो ऐसे में क्या है ये मोटर व्हीकल अमेंडमेंट एक्ट 2019, इसके बारे में आज इस वीडियो में जानेंगे। दोस्तों मेरा नाम है तरुण, आप देख रहे हैं ड्राइविंग कॉर्नर। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो जैसा कि हम जानते हैं कि कुछ चालान जो कि 2 गुना बढ़ा दिए गए हैं और कुछ 10 गुना ज़्यादा तक बढ़ा दिए गए हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं उन चालान के बारे में कि कौन कौन से ऐसे रूल्स हैं जिनके ऊपर काफ़ी ज़्यादा गवर्नमेंट ने स्ट्रिक्टनेस दिखाई है, उनको लगता है कि इस पर काफ़ी ज़्यादा प्राइस बढ़ने चाहिए। तो जैसा कि मैंने बताया इसमें काफ़ी सारे रूल्स हैं जिसके बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहला रूल हम देख लेते हैं, जब भी हम कोई व्हीकल ड्राइव कर रहे हैं, कोई भी या बाइक या कार या फिर कोई ट्रक कुछ भी ड्राइव कर रहे हैं, सबसे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ हमारे पास होनी चाहिए, वो है हमारा ड्राइविंग लाइसेंस। अगर हमारे पास हमारा ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है तो अब यहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो चुकी है। यहाँ पर अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है तो सीधा आपकी गाड़ी यहाँ पर सीज होगी और आपका जो लाइसेंस पहले 500 रुपये का होता था अब वो यहाँ पर बढ़ा करके 5,000 रुपये का कर दिया गया है। तो दोस्तों ये चीज़ मेरे को बहुत ज़्यादा अच्छी लगी, क्योंकि अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है और अगर आप अपनी कार या बाइक किसी को भी ड्राइव कर रहे हैं, अगर आप 18 साल से छोटे हैं तो भी आपको इस बात का ध्यान रखना है कि अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है और आप बाइक स्कूटी चलाते हुए पकड़े जाते हैं तो यहाँ पर आपको इसकी सज़ा नहीं दी जाएगी। इसके साथ साथ आपके जो पेरेंट्स हैं उनको भी इसकी सज़ा दी जाएगी। आपके ऊपर एक केस चलेगा जुवेनाइल एक्ट के तहत, जो भी इसका डिसीजन होगा वो जुवेनाइल कोर्ट में जजेस चेक तय करेंगे कि आपको क्या सज़ा देनी है इसके रिगार्डिंग। और अगली बात कर लेते हैं ओवर स्पीडिंग के रिगार्डिंग। तो दोस्तों इसमें जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो पहले बढ़ाया है, पहले यहाँ पर आपको 1000-1200 रुपये देने पड़ते थे और आप ओवर स्पीडिंग के केस में बच जाते थे, लेकिन यहाँ पर इस टाइम पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इस चीज़ पर ज़्यादा स्ट्रिक्ट हुई और होना भी चाहिए। मेरे हिसाब से ये बेस्ट चीज़ है, क्योंकि ओवर स्पीडिंग से ही बहुत सारे एक्सीडेंट होते हैं। अगर हम स्पीड पर कंट्रोल करेंगे तो हमारी स्पीड काफ़ी कंट्रोल होगी। जहाँ यहाँ पहले काफ़ी ज़्यादा चार्ज किया जाता था, 1200-1300 रुपये में बच्चे छूट जाते थे, कोई भी लोग अगर गाड़ी चला रहे हैं और बच जाते थे, तो यहाँ पर अब उसके ऊपर सीधा 3000-4000 रुपये का सीधा फाइन है। और डिपेंडिंग अपॉन the vehicle ये चीज़ ज़्यादा भी हो सकती है, 5 से 6 हज़ार भी जा सकती है। जैसा जैसा व्हीकल होगा उसके हिसाब से इस पर चार्ज किया जाएगा। और जो भी ट्रक फ्लीट वाले अपनी गाड़ी को इतना ज़्यादा ओवरलोड करके चलते थे, ओवर साइज होकर चलते थे, उनके लिए भी यहाँ पर एक्शन लिया गया है। क्योंकि बहुत से ये ट्रक वाले क्या करते थे कि अपनी गाड़ी को बिल्कुल गाड़ी के बाहर तक अपनी गाड़ी को लोड कर लेते थे या गाड़ी के ऊपर में बिल्कुल लोड कर लेते थे। तो यहाँ पर इस टाइम पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये किया है कि इनके साथ यहाँ पर जितने किलो इनका वजन ज़्यादा मिलेगा उतने पर केजी 1000 रुपीज़ का चार्ज लगा दिया है। तो यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा सतर्क होकर चलने की ज़रूरत है इन लोगों को, ताकि ये ट्रैफिक पुलिस से बच सके। और मेरे हिसाब से ओवरलोडिंग करनी नहीं चाहिए, क्योंकि यहाँ पे बहुत नुकसान हो सकता है। अगर एक्सीडेंट हो गया किसी केस में तो बहुत दिक्कत आ जाती है। कई बार ये वैन वाले जो होते हैं, जो स्कूल ड्रॉप करते हैं बच्चों को, वो लोग भी अपनी वैन में 7 to 8 childrens की कैपेसिटी होती है, सिटिंग कैपेसिटी होती है गाड़ी में, लेकिन वो लोग उसके अंदर 15-20 बच्चे बिठा करके चलते हैं और एक्सीडेंट होने में देरी नहीं लगती। और अगर बात कर लेते हैं ड्रंक एंड ड्राइव वालों की, जो बिल्कुल ही पी के चलाते हैं अपनी गाड़ी को और नशे वशे की हालत में अपनी गाड़ी को चला रहे हैं, तो उनको तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा अलर्ट होने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर ऐसी कंडीशन में वो पाए जाते हैं कि चेक पोस्ट पे किसी भी ट्रैफिक वाले पॉइंट पे अगर वो पाए जाते हैं, तो ऐसे में डायरेक्ट जहाँ पहले 2000 रुपये का फ़ाइन होता था उनके ऊपर और थोड़ी सी शायद कार्रवाई करी जाती थी, लेकिन अब वो चीज़ यहाँ पे बिल्कुल ही बढ़ा करके 10,000 कर दिया और लाइसेंस को सस्पेंड कर दिया है, और शायद इसमें गाड़ी का रजिस्ट्रेशन भी आपका कैंसिल किया जा सकता है और आपको कोर्ट के अंदर पेश होना पड़ेगा। तो बिल्कुल भी पी के ना चलाइए, ये मेरी रिकमेंडेशन है हर किसी से जिसके पास लाइसेंस नहीं है वो अपना लाइसेंस बनवा ले। और अब बात कर लेते हैं गाड़ी के परमिट्स के बारे में। कई लोग होते हैं जो गाड़ी के परमिट अपने पास नहीं लेके घूमते हैं, ऐसे चल रहे होते हैं, या कईयों की गाड़ी <clears throat> legal नहीं होती, तो उन लोगों को भी यहाँ पर सतर्क रहने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर उनके पास उनके डॉक्यूमेंट्स नहीं होंगे और वो वैलिड डॉक्यूमेंट नहीं होंगे तो यहाँ पर सीधा सीधा चालान है यहाँ पर ट्रैफिक पुलिस वालों का 5000 रुपीज़ का सीधा चालान कर दिया जाएगा अगर उनके पास उनके डॉक्यूमेंट नहीं होंगे। तो यहाँ पर इस चीज़ के लिए सबको बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट होने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो जिसके पास भी उसके डॉक्यूमेंट नहीं है, मैं आपको बता देता हूँ क्विकली कि क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको अपने पास रखने हैं जब भी आप अपनी गाड़ी को कहीं लेकर के जा रहे हैं। सबसे पहले आपको अपनी गाड़ी का PUC यानी कि एक फिटनेस टाइप का हो गया, PUC आपके पास होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपके पास PUC नहीं है तो आपको कोई भी क्लियरली चालान काट सकता है और वो कोर्ट में भी आपको जाना पड़ सकता है इस चीज़ के लिए। <clears throat> दूसरी चीज़ हो गया आपकी गाड़ी का रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, जिसे हम RC कहते हैं। RC आपके पास होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और भी ओरिजिनल। और तीसरी हम बात कर लेते हैं आपके ड्राइविंग लाइसेंस के बारे में। ड्राइविंग लाइसेंस अगर आपके पास नहीं है वो तो पकड़े जाना ही है, जैसे कि मैंने पहले बताया। और चौथी हम बात कर लेते हैं आपकी गाड़ी के इंश्योरेंस के बारे में। अगर आपके पास आपका इंश्योरेंस नहीं है तो क्लियरली आपको गाड़ी आपकी <clears throat> जब्त कर दी जाएगी, वहाँ पर आपका तगड़ा कोर्ट का चालान कर दिया जाएगा। और आज के टाइम पे आप जानते हैं चालान के रेट कितने हाई हो चुके हैं। तो ये बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आपको अपने साथ लेके बिल्कुल चलना चाहिए और काफ़ी ज़रूरी भी है हमारे लिए। अब आ जाते हैं कुछ छोटे मोटे चालान के ऊपर। जैसे कि हम जानते हैं कि हम सीट बेल्ट नहीं लगाते, अपना हेलमेट नहीं पहनते, तो पहले वही चीज़ जहाँ 100 रुपये की होती थी, अब वो यहाँ पर बढ़ा करके सीधा 1000 रुपीज़ की कर दी है, सीधा 10 टाइम्स उसको बढ़ा दिया गया है। तो जब आप सीट बेल्ट नहीं पहनेंगे, यहाँ पे पहले आपका कार में शायद 500 रुपीज़ का चालान होता था, लेकिन अब ये चीज़ यहाँ पे 1000 रुपीज़ की कर दी है। और सेम हेलमेट के केस में भी अगर आप हेलमेट नहीं पहन रहे हैं तो उसको भी 1000 रुपीज़ बढ़ा करके कर दिया गया। तो दोस्तों हेलमेट ज़रूर पहने, क्योंकि हेलमेट हमारी सेफ्टी के लिए बना है। सीट बेल्ट ज़रूर लगाए, क्योंकि सीट बेल्ट नहीं होगी तो एक्सीडेंट के केस में हमें भी ज़्यादा चोट आ सकती है, भले ही हमारी गलती क्यों ना हो। तो इस बात को फॉलो करें। तो इस पूरे मोटर व्हीकल अमेंडमेंट एक्ट के तहत जो भी हुआ है, सबसे बेस्ट रूल मुझे जो इसमें ये लगा है कि जो इन्होंने इमरजेंसी व्हीकल्स को साइड ना देने के ऊपर 10,000 रुपीज़ का डायरेक्ट चालान इन्होंने इशू करने का सोचा है, वो मुझे सबसे बेस्ट लगा। क्योंकि हमारे देश में, इंडिया ऐसी कंट्री में एम्बुलेंस या कोई भी इमरजेंसी व्हीकल हो उसको साइड नहीं मिलती है, जबकि राइट मोस्ट लेन उनकी होती है। और कई बार सामने वाले की भी गलती नहीं होती है कि वो साइड दे पाए। तो इसमें जो 10,000 रुपीज़ का चालान का प्राइस रखा है, इसको और भी बढ़ा देना चाहिए मेरे हिसाब से।
ताकि हमारे देश में लोग अवेयर हो कि जो इमरजेंसी व्हीकल है उनको साइड देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों लाखों लोग मारे जाते हैं क्योंकि वो सही टाइम पे हॉस्पिटल नहीं पहुंच पाते। तो इस चीज़ को समझने के लिए हमें किसी भी इमरजेंसी व्हीकल, भले वो एम्बुलेंस हो, पुलिस का व्हीकल हो या कोई भी फायर ब्रिगेड हो, हमें उसे साइड देना बिल्कुल भी ज़रूरी है। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो मेरा पसंद आया होगा, काफ़ी नॉलेज मिली होगी, इससे मोटर व्हीकल अमेंडमेंट एक्ट को समझने में काफ़ी ज़्यादा मदद हुई होगी। अगर आपको इसकी सॉफ्ट कॉपी चाहिए, इसका जो गैजेटेड बन के आता है जो कि राज्यसभा लोकसभा से पास होता है, अगर आपको वो चाहिए वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, लिंक पे जाके आप उसको डाउनलोड कर लीजिए और उसको अच्छे से पढ़ लीजिए, समझ लीजिए क्या बात है उसके ऊपर, क्या चीज़ नहीं है। तो मिलेंगे अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।